हेलो एव्रिवान नमस्ते वेकम तो मैं चानल मैं व्यूवस तो गाइस अभी यहाँ पे चू रीडिंग मैं करूंगे आप लोग को खेले उसका चौपिक बताने से पहले आप लोग यह चानलों कि यह एक 18 प्लस लाफ रीडिंग होने चाहरा है तो अगर में ऐसे कोई व्यू तो मैं व्यूवस आज का टॉपिक है यह फोस्टायम विद यह फूचर स्पाउस आपके उने वाले वाइफ के साथ आपका पहला सेक्शल एंकाउंटर कैसा रहेका क्या वो शादी से पहली होगा यह शादी के बाद होगा लाग सुहाग रात पे यह पर जब आप लोग हनी यह फिर यह पर अगर कुछ मेरे व्यूवस को यह भी जानने का मन है कि आपके फूचर स्पाउस के साथ जो आपका फुस्ट सेक्शल एंकाउंटर रहेका उस दौरान आपके फूचर स्पाउस क्या प्रिफर करेंगे क्या सेक्शल स्टायल को वो प्रिफर करेंगे लाइक oral sex, that traditional old school sex क्या उनका style रहेगा क्या जो भी मुझे यापर दिखेगा गाइस सब कुछ मैं डीटेल में बताने शार रहे हूँ तो यहाँ पी आपको पैल के सेलेक्शन कैसे करना है red color feather जो है वो पैल नमबर 1 है and light pink color feather जो है वो पैल नमबर 2 है और guys यह reading timeless रहेगा general reading भी है males, females हाई कोई मेरे reading को जब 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 आई आप लोग देख सकते हूँ सुन सकते हूँ refer कर सकते हूँ और guys मेरे जो previous reading होते हैं वो भी मैं टामलेस रखती हूँ general reading रखती हूँ और जंडर स्पेसिफिक तो बिल्कुल भी नहीं होते हैं तो मेल्स वीमेल्स हार कोई मेरी रेडिंग्स को चाप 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 आप लोग रेपर कर सकते हूं कोई न कोई पॉइंट आपको ज़रूर रेसुनीट करें का माई व्यूवस उस हिसाब से मैं अपने सारे हाई रेडिंग कर तूँँ तो है प्यूवस और मुझे मोटिवेट करने के लिए सर्फ आपको सब्सक्राइब करना पड़े का माई व्यूवस और मेरी ब्लेसिंग्स तो है याप लोगों के साथ हमेशा तो माई व्यूवस अभी मैं रेडिंग शूर करते हूँ पाल नंबर वन से नमस्ते माई पाल नंबर वन व्यूवस वाकम तो माई चानल माई गाइस तो यहाँ पे आप देख सकते हूँ दहमिट का कार है आवा है जो कि अप्राइड पोजिशन में है कुछ यहाँ पे और एक्स्ट्रा कार्स आप लोग देख पा रहे होगे और यहाँ पे कुछ सेक्स्ट्राइड कार्स भी मैंने आप लोगों के लिए पहले ही सब्ल करके रख दिया है ताकि टाइम वेस्ट ना हो और मैं आपका रीडिंग को डीटेल में कर पाऊं और कैस्ट जब मैं यह सब चीज़े पता रही थी आई थिंक आपको एक गारी का हॉन कहलो या पिर कुछ एक सुनाई दिया होगा तो अगर सुनाई नहीं दिया हो है तो मैं बता दू कि वो एक इंडिकेशन होता है जो कि डिवाइन की तरफ से है आप लोगों खेले बहुत चल्दे आप लोग कहीं पर ट्रावल करने वाले हो अगर आपके शादी की उमर हो चुकी है अगर अपी मेरे लाइप पर कोई आता है या आती है तो मैं तो रिलेशनशिप में चला जाओंगा या चली जाओंगे अगर ऐसा कुछ आपके माइंड में आ चुका है तो आप जानड़ो कि वो समय आ गया है आपका आपके पलसें से मुलागात का कोई न कोई ट्रावल आपको सड़न करना पड़ेगा कोई प्रिपेरिशन नहीं नथेंग सड़न आपको कही जाने के जरुत पड़ेगी कोई ओकेशन या कुछ भी कुछ भी ऐसा रीजन होगा जो आप मना नहीं कर पाऊगे और आपको जाना ही पड़ेगा और उस तोरान होगा आपकी मुलागात आपके फ्यूचर स्पाउस के साथ I know अभी टॉपिक है कि आपका फॉर्स टाइंग जो रहेगा आपके फ्यूचर स्पाउस के साथ वो कैसा रहेगा क्या होगा आप उनके बीच में वो सब मैं डीटिल में बताओं की मैं वीवर्स लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे आपके फ्यूचर स्पाउस से रिलेटर कुछ चीज़े आप लोगों को बता देती हूँ आपके लाइब से रिलेटर उसके बाद हम लोग मुद्दे पे आएंगे ठीक है क्योंकि गाइस यह रिडिंग जो है यह एक्स्ट्रीम लेवल पे इंडेफ्थ रिडिंग रहेगा तो हर एक डीटिल बात आप लोगों को पता चलने वाली है तो गाइस आपका फ्यूचर स्पाउस और्थ साइन के ही होंगे टारस वर्को कैप्रिकॉन और वर्को होने के चांसे यहां पे ज़्यादा है कुछ लोग के लिए मुझे यह देख रहा है कि हो सकता है कि आपके पुलस वर्जिनो कुछ लोग के लिए हर किसी के लिए नहीं और मुझे ये तक दिख रहा है कि आपके परसन थोड़े उस हिसाब से होंगे चाप पे कि वो बोलते है ना पढ़ाको किसम के हो सकते है या फिर एक खडूस जिसे बोलते है सक्थ लॉंडा या खडूस लड़की जिसे बोलते है जो अपने कांसे मतलब रखते है उस तरह का उ निचर रहेगा हर किसी से बात करना जॉली बबली टाइप का निचर ऐसा उनका नहीं रहेगा ठीक है ये ऐसे पोसन होंगे जिसको पाने के लिए हर कोई ख़ाप देखते है ड्रीम बोई ड्रीम गल कांड उप उनका पोसनलिटी रहेगा दिखने में खूबसूरत दमाग से देश और पॉपलर आई नहीं होती है लेकिन कभी कुमार होता है ना कि फोस्ट साइट में ही यू गाइस फील की यार इसके अंदर तो सारी क्वालिटी है तो वो टाइप का फीलिंग आपको आईगा जब आपके पहली मुलाकात आपके ये पोसन से होईगा वो ट्रेडिश कर सकता है ये इनसान अपने काम को सबसे भैतर करने की काबलियत रखता है ये इनसान और एक चीज़ है कि इनके फैमिली रिच होंगी तो कोई पैसा कमाने का स्ट्रेस इनके अंदर नहीं होगा पैसा कमाता है ये इनसान ठेक है लेकिन एक होता है ना कि अकर आपकी फैमिली कि मन में नहीं रहे का क्योंकि family rich है guys पैसे वाले होंगे पैसों की कमी नहीं हो कि उनके पास ठीक है और वो अपने करियर में न मैं यहां पे देख रहे हूं कि उन्होंने बहुत सारा करियर को try किया है कहीं वो research में भी थे कहीं वो कुछ काम कर चुके थे like part time तो बहुत सारी च काम में वो involved ही होंगे मेरी कहने का मतलब है in short बहुत सारी profession का knowledge रहे का उनका और किसी को date नहीं कर रहे होंगे guys जब आपके मुलाकात उनसे पहली दफा होएगा क्योंकि उनके लिए प्यार मैटर करता है लेकिन जिससे प्यार करो शादी उससे करो इस तरह का यह इंसान है I know आजकर के टाइम में ऐसा मिलते रही हैं लेकिन आपको मिल रहे हैं आप लगी हो कुछ अच्छे कर्म आपके करे है पास्ट लाइफ में और उस अच्छे कर्म का फल आपको मिलने वाला है आपके future spouse के तौर पे और मुझे जादा तर ऐसा फील हो रहा है कि वो version ही होंगे चा को उनका नीचो रहेगा ठीक है और आपकी पहली मुलाकात उनसे कोई मंदिर में शादी हो रही है वहाँ पे अटेंट करने गए हो या किसी बच्चे का मुंडन है जो ऐसा कुछ होता है इसलिए आप कहए हो वो भी वहाँ पे अपने काम से कुछ आए हुए थे या फर simply वो आप लोग मिलोगे उसके आसपास कही नहीं मंदर जरूर होंगे या मंदिर के घंटिया सुनाई दे रही होगी यह एक इंडिकेशन है आप लोग के लिए ताकि आप जान पाओगे और आपका परसन फ्रीडम रविंग होंगे उन्हें रोक टुक पसंद नहीं है अपनी मर् का कर यहां कि आप मतलब आप जांडब की कोई दर्ड पार्टी नहीं था नहीं थी नहीं हो का नहीं पनाओगी और आपका जो एक मेरा शादी अगर हो तो लाजमिश फेल लाइन कि शादी नहीं टूटेगी तो यह हो गया आपका future spouse के बारे में आपके बारे में जो भी मुझे थोड़ा बहुत दिखा मैंने पता दिया अभी हम मुद्दे के ऊपर आ जाता है Your first time with your future spouse So my viewers, आपका first sexual encounter with your future husband or wife यह कोई एक celebration के दोरान होगा, कोई party में होगा ठीक है, आप कहे वे हो, वो आए हैं same party में या फर simply आप दोनों ही एक party attend करने के लिए कहीं पे गए वे हो जापे धीर सारी लोग हैं and हर कोई enjoy कर रहा है party को fully and उस time पे मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि आपके future spouse initiate ले रहा है मतलब यहाँ पे आपकी तरफ से मुझे ऐसा कुछ नहीं देख रहा है that you guys are seducing your person या फिर आपके मन में ऐसा कुछ है कि आप उनके साथ physical होना चाहती हो नहीं आपके मन में ऐसा कुछ है ही नहीं ठीक है आप बस party attain कर रहे हो आपको बड़ा मसा आ रहा है कि यार music बच रहा है सब dance कर रहा है आप भी अपने में मस्त हो तो यहाँ पे वो खुरापाती चीज़ है आपके future spouse के दिमाग में आएगा कि मतलब वो चांस मानने के वारे में नहीं सोच रहा होंगे लेकिन आप उस तिन इतने खुबसूरत लग रहे होगे इतने प्रिटी लग रहे होगे ना कि वो खुद को रोक नहीं पाएंगे ठीक है यहाँ पे मैं वीवास आप देखो strength का card आए वा है यह वाला card ठीक है तो वो थोड़े out of control हो रहे है and they were holding your hands quite tightly and they were taking you to some room वहाँ पे जो भी room होगा या फिर जाड़िया जो बोलते है एक ऐसे जगे पे लेके जाएंगे आपको जहाँ पे कि थोड़ा कोई नहीं होंगे and you guys are completely alone और यहाँ पे आप देख पारे हो कि आप जो हो आप चाह लड़का हो लड़की हो that doesn't matter at all लेकिन आपके मन में एक चीज़ रहेगा कि यार नहीं अभी नहीं कहते है बुझे लेके कहां जा रहे हो तुम and यार तुम out of control हो रहे हो चलो घर चलते है बहुत हो गया बहुत party attend कर ले अभी जाना है तो इस तरह सा आपका nature रहेगा चाह पे कि you guys are quite uncomfortable और वहाँ पे आपको ऐसा लगेगा कि यह थोड़ा सही नहीं हो रहा है यह सही time नहीं है और आप जाने के लिए तैयार नहीं होगे लेकिन फिर भी वह होता है ना जिससे प्यार करते हो उसकी बुरी चीज़े भी आपको सही लगने लग जाते है जब वह आपको एक रूम में लेके जाएंगे वह कोई ऐसे नहीं होंगे कि हावश्यवाश्यवाश्यवाश्य टाइप आपको अब दार भी आपको दिर्ट कीज़े अपको दिर्ट कर रहा है नोट लाइक टीक है at the same time वो आपको बिठा रहे है वहापे अगर बैड हो या कोई चेर हो and they were offering you some drinks अगर आपको drinks पीना पसंदे otherwise they will offer you chai coffee or cold drinks जो भी आपको पसंदे आपको ओफर करेंगे आप थोड़ा प्योंगे वो अपने उन्होंने जो छुपा के रखा होगा flowers, chocolates or gifts कहलो आपके लिए वो लेके आए होए होंगे वो बस एक सही समय का इंतजार कर रहे होंगे कि यार सही समय मिल जाए हम लोग अकेले वो उसके बाद इसको दूंगा ये सारी gifts या दूंगी इसको ये सारी gifts and after that they will offer you all that gifts and आप बहुत खुश हो जाओ कि आपका माइन थोड़ा सांत हो जाएगा कि चलो ये जबरदस्ती तो नहीं कर रहा है मेरे साथ या मेरे ओपर हावी तो नहीं हो रही है ये मेरे साथ ठीक है और उसके बाद वो थोड़ा आपके चिक्स को तच करेंगे and slowly slowly they will bring your face near to them and they will start kissing you and that kiss will be an intense kiss बहुत ही जोगा बहुत ही कामली वो आपको किस करेंगे ताकि आप थोड़ा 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 जाओ and while kissing you they will undress you and at the same time you guys will feel कि चलो कोई नहीं है सही समय क्या होता है मुरा थोड़ी देखना है and आप ही उनको undress कर रहो and at that time वो उनको थोड़ा ऐसा लगे का कि चलो आप कोपरेट कर रहो and आप ही उनके साथ मतलब आप ही उने प्यार करना चाहते हो ऐसा उनको फील होगा and they simply hug you ठेक है जैसे कि यहां पर hug कर रहा है ठेक है उनको आपका जो जो चेस्ट अरिया है बहुत सथा अट्रैक्ट करता होगा चाहा प्लड़का और चाहा प्लड़कियो they really feel की बहुत ही attractive है आपका chest area ठेक है और वो smell करेंगे उस time पे and they will quite give you some love bites there on your chest area they will touch your booty and they really love your legs आपके leg बहुत साथ है attractive लगते होंगे उनको हो सकता है कि थोड़ा जोड़ से touch करें आपके thighs को and give you some scars there उनके मतलब थोड़ा वो मतलब उनका passionate and intense sight बहार राएगा जहापे कि वो आपको लपाईर्स दे रहे हैं and थोड़ा जोर से आपको मतलब hold कर रहे हैं जिसकी बतौलत कुछ scars यो है वो आपके हर body part में आ रहे हैं still you guys are enjoying that moment आप देखो आपके चेहरे पे satisfaction रहेगी you guys are quite happy कि यार मतलब आप ही enjoy करोगे उस moment को ठीक है और यहाँ पे the moon का का रहा है तो आपका जो first encounter रहे का आपके person के साथ वो रात के समय में ही होगा दिन का समय नहीं होगा ठीक है कि your person will prefer to go for that traditional normal simple sex with you ताकि आपका आप दोनों का जो first experience रहेगा sexual experience केलो वो ठीक रहे ठीक है वो नहीं चाहते होंगे कि पहली बार में ही वो अपना real wild side देखाएं otherwise here she is quite wild person जिने sex choice पसंद होता होगा वो थोड़ा experiments करना पसंद करते होंगे 69 portion को भी वो आपके साथ try करना चाहते होंगे लेकिन पहली बार जो आपका उनके साथ sexual encounter रहेगा वो बहुत ही simple होगा और थोड़ा बहुत मुझे oral sex के side पे ही दिख रहा है जापे कि वो जाथा तर उनका focus रहेगा आपके private parts को लिख करना किस करना आपके tits को bite करना like that and जाथा तर उनको आपका thighs बहुत साथा चलेगा अपना सर आपके thighs पर रखे वे हैं and they were kissing you like that आपको bent करके उन्हें आपकी बूटी भी बहुत साथा अच्छी लगती होगी देवर टचिंग और उस तरह में आप तोनो completely naked रहोगे like कुछ लोग को sexy laundry बहुत साथा अच्छी लगती है while having sex लेकिन आपके person को आपको पूरा naked देखना है तो इस तरह सा आप तोनों का first sexual encounter रहेगा जो कि लगभग पूरी रात बर चले वाला है like you guys will go for several rounds पूरी सुबह हो जाएगी ऐसे ही आप लोग enjoy करने वाले हो उस moment को और काफी याद कर रहेगा आपके लिए भी satisfying रहेगा और आपके future spouse तो खुश है ही आपके साथ okay so my viewers यह था reading आप लोगों के लिए तो अगर आप लोगों को मेरे जो readings होते है वो पसंद आते है, resonate करते है, खुश ही मिल दी है आपको सुनके तो आपको क्या करने like करने, share करने and subscribe करने मेरे चानल को okay so take care and be safe guys, love you all, thank you, bye, namaste